नमस्कार दोस्तों मैं अनिल कुमास्क इन्फो सिख्षा चैनल में आप सभी का हाथ इस्वागत करता हूँ दोस्तों आज के अपने लेक्षर में हम डिस्क्रस करने जा रहे हैं हाई स्कूल माइथमेटिक्स एंसीयाटी बुक्स का 4.1 एक्सरसाइज का क्वेश्चन नम्बर सेकर्ड पिछले लेक्षर में हम प्रास्नों पे चैफ्चा कर चुक हैं पहले क्वेश्चन पे उससे पहले के क्वेश्चन पे एक्जाम्पल पे डिस्क्रसम किये हैं और उससे लेक्षर में इसके बेसिक कांसेप्ट पे चैफ्चा किये है क्वाइटिक एक्वेश्चन के दोस्तों यदि आप हमारे चैनल के द्वारा हाइश्पूल का ठिग्नोमेट्टी देखना चाहते हैं तो मैं लिंक में दे रहा हूं आप उसकी प्लेलिस्ट लिंक में दे रहा आप वहां से पूरे टिग्नोमेट्टी के वीडियो को एक्वेश्पूल कांसेप्ट और उसके क्वेश्चन पे पूरा पच्यर्चा किया गया है दोस्तों यदि आप चैनल सब्स्राइब नहीं किये हैं तो हमारे चैनल को सब्स्राइब करके बिल के आइकान पे क्लिक कर द आए उसका अपडेट आपको तुदांत मिलता रहे और वीडियो यह पसंद आए इसको लाइक कमेंट जरूर कीजिए अगर कहीं आपको प्राब्लम होती है तो आप कमेंट बाक्स में इसको लिखिए तो चलिए आते हैं क्वेश्चन नमबर सेकंड का पाला फर्स्ट क्वे इसको प्रेटिक एक्वेश्चन क्या है दा एया अफे रिक्ट्रेंगलर प्लाइज फाइट मीटेर स्कॉर दलेंथ आप दप्लाइट इन मीटेर्स इस वन ओर दैंट वाइस इट्स ब्रेथ वी नीड तू फाइंद अन प्रेथ अब दप्लाइज यह पूछ रहा है कि एक आइटा का भूखंड का छेट फल पांसो अठाइस मीटेर स्कॉर है छेट की लंबाई मीटेरों में चोड़ाई के दो कुनेर से एक आधिक है हमें भूखंड की चोड़ाई ग्याद करनी है द्यान रखिएगा इसके लिए क्वाइडटिक इक्वेशन आपको बनाना ह अब हाय तो क्वाइडटिक इक्वेशन का लेकिन जानकारी इसमें ज्यादा आपको चाहिए जैसे दखिए पाले क्वेश्चन में रिक्टैंगल से सम्बंदित है दूसरा क्वेश्चन क्रामा का संख्याओं से सम्बंदित है तीसरा क्वेश्चन एज से सम्बंदित है और आहोगा प्राशनों को देख करके कि क्वेस्चन डिपेंड किस पर है और आपको एक्वेस्टन कैसे बनाना है तो आएए सबसे पाहले क्वेस्टन पर परच्याचा करते हैं कहना है रिक्टेंगल रिक्टेंगल क्या होता है इसको हम बहुत बेटर तरीके से अपने प्लेट जमेट्टी में डिसका सिसका कर चुके हैं यादि आपको यह लेक्ट्चर देखना हो आप प्लेलिस्ट में जाएए और रिक्टेंगल हो इसक्वायर हो पाहलेल व्राम हो तो इसका कांसेप्ट आप देख करके जटेट केजिए अब ध्यार रखिएगा कह रहा है अब देखिए सबसे पहले लंबाई और चौड़ाई को आपको कंसीडर करना पड़ेगा क्या कंसीडर करना पड़ेगा देखिए यहां दिया है लंबाई चौड़ाई के दो गुने से एक अधिक है तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, चवडाई को मान लेंगे X, ठीक है, माना, चवडाई, X, मीट्यर, हाई, इसके बाद लंबाई क्या हो जाएगी, इसी को आपको ध्यान में देखना है, क्या लेंथ क्या होगी, लेंथ को कैसे काउंट गाता है, चवडाई के दो गुने, दो गुने का मतलब क्या हो जाएगा, टू एक्स, एक अधिक, मोर तैन, वन, इसका मतलब प्लस, वन मेटेर, अब यहां से आपको यह मिल गया, कि लंबाई और चवडाई आपके पास आगे, लंबाई गुले चवडाई बराबर चवडाई, छे तफल यह फार्मूल आपको पता होना चाहिए तो क्या करना है लंबाई x एंटू चोड़ाई कितना 2x प्लस 1 बराबर एरिया एरिया कितना दिया है 5 to 8 मेटर स्कॉरर क्या गरना है इसको मॉल्टिप्लाई कार दीजिए 2x स्कॉरर प्लस 1 बराइकेट के बाहर जो भी क्वांटिटी रहेगी जो भी वायरिये बन रहेगा उसका मॉल्टिप्लिकेशन बराइकेट के अंदर जितने भी टार्म होंगे सम में उसका गुड़ा होगा कि इतना बन गया और यह बराबर क्या लिजिए 5 to 8 और यहां से इसको रिप्लेश सिधर क्या लिजिए कितना आएगा 2x स्कॉर प्लस 6 minus 5 to 8 is equal to 0 यह इसका पहला question हो गया यही इसमें करना ही है कि represent the following situation in the pharma quadratic equation आपका quadratic equation यह बनके तयार हो गया अब quadratic equation हल कैसे किया जाएगा इसका solution next exercise में है फोर 0.2 में वहां हम देखेंगे कि कैसे quadratic equation को सालू किया जाएगा बात यही पे इसका answer यही आ गया यह इसका answer है 2x square plus x minus 5 to 8 is equal to 0 अब आते हैं second question में पर्चेर चेकरते हैं कि second question क्या है आसा करते हैं कि आप अच्छे से quadratic equation को इस lockdown में आप गयर बैठें आच्छे तरीके से mathematics को सिखिए क्या करना है second question है दप्राड़क्ट आप तू का सिक्यूटिव वास्टिव इंटीजियर इज इंटीजियर सीज थी जी जीरो शिक्स है वी नीड़ फाइंड़ इंटीजियर दो क्रामागध्धन पूरांगों का गुननफल 306 है हमें पूरांगों को ज्याब करना है इसके लिए क्या equation बनेगा ज्याद किये क्रामागध्धन पूरांग तो क्या क्यातना है फर्ष्ट पाजिटिव इंटीजियर माल लेजिए फर्ष्ट पाजिटिव इंटीजियर क्या माल लिया गया एक्स हां अधाथम धनात्मक पूरांग लगातार है इसका मतलब क्रामागत कि इसको कहा जाता है जैसे एकर हम नमबर लेए जैसे मन हमने लिए 7 हमने लिया 7 के जर्ष्ट अधार क्या गएगा 8 पड़ेगा 9 ले लिया गया गया उसके बाद क्रामागत क्या आएगा 10 आएगा इसका मतलब क्रामागत नंबस निकालने होते हैं क्या किया जाता है 1 को add कर लिया जाता है इसका मतलब 2nd integer क्या होगा 2nd positive integer क्या हो जाएगा एक्स प्लस वन अब यहां दूती संख्या कि दूती पुड़ाग क्या मिल गया एक्स प्लस वन और इनका गुरनफल कितना दिया गया है 306 दिया है प्राडक्ट आप करती जिए कुछ नहीं है question में एक्स इंटू एक्स प्लस वन इज इक्वाल टू 306 इसका मल्डिप्लिकेशन करती जिए एक्स स्कॉर प्लस एक्स इज इक्वाल टू 306 और इसको इगर गर लीजिए ट्रांसपोर्ट कर लीजिए आगर ट्रांसपोर्ट गरेंगे क्या मिलेगा यह देखिए यह क्या आया यह एक्वालटिक इक्वेशन आ गया एक्स स्कॉर प्लस एक्स माइनस 306 है इस इक्वाल टू 0 डिस इस दा क्वालटिक इक्वेशन तो हमको क्वालटिक क्वेशन ही फाइल करना है अब इसके बाद हम देखते हैं थार्ड क्वेश्चिन थार्ड क्वेश्चिन क्या बनेगा कैसा इसका प्वालटिक इक्वेशन मनाएंगे इसको हम यहां पे देखते हैं तो हम की माउच से 26 वास वड़ी है उनकी आयो वर्कों में ताग उनन्फ के आब यहां पे क्या चीज आपको जाना पड़ेगा कि अगर हम कंसीडर करें कि एक व्यक्ति की प्राजेंट एज 20 एर है सपोच किजिए मैंने यह कंसीडर किया मान लिया कि प्राजेंट एज 20 एर है अगर हम करें 3 वर्स पस्षार उसकी उम्र क्या होगी बिल वी ठीक है तो क्या मिलेगा अगर इस समय 20 वर्स है तो तीन साल बात क्या हो जाएगी 23 इस लिए हम इसा आईसे प्रस्नों में वाटमान ट्रजेंट एस को जब मानते हैं तो अगर फ्यूचर में जाना है तो प्लस करेंगे और पास्ट में जाना है तो माइनस करेंगे यह आप ध्यान इस इन इस थ्री इस थाम नाव विल बी थ्री सिक्ष्टी वी उड़ लाइग तो फाइंड गोहां स्प्रजेंट एज इसके लिए अब एज निकालने के लिए क्वाइडिक एक्वेस्टन क्या बनेगा यही देखना है चलिए तो वहां की माँ उस्से छपी स्वास बढ़ी अगर मैं कहूं कि एक द्रश्टी ए है उसकी उम्र बी से दासवास ध्रीक एक क्या नेंगे विकी में कितना रोहां की उम्र है एक्स वार्स अब ज़रा बताईए कि यह प्राजेट्ट मतलब वातमान उम्र हम लेके चाहता है वातमान यानि की प्राजेंटेज हार एक क्वेश्चन इसका एक एक कांसेट को अपने अंदर छुपाए हुए है इसलिए इसके क्वेश्चन को आप समझेए बनाने कोशिश कीजिए चलिए प्राजेंटेज हमने क्या मान लिया एक्स वार्स अब उसकी मा की उम्र क्या आ जाएगी रोहन के मा की उम्र कांसी वत्मान उम्र कितना हो जाएगा हो जाएगा एक्स प्लस प्विंटी सिक्स है इसलिए उसकी मा उससे 26 वस बड़ी है अब क्या करना है तीन वस पस्चात जब तीन वस पस्चात दोनों की उम्र निकाली जाएगी ठोनों की तीन वस पस्चात उम्र थिक है आपकर थ्री है दोनों की उम्र निकालना है माता की और जोहन की तो जोहन की उम्र कितना हो जाएगी एक्स प्लस तीन हो जाएगी यह तो उहाल के उमर, और इसकी मा के उमर क्या हो जाएगी? X प्लस ट्वटी- enfim प्लस ठीजिन, यह तो X плюс 3 ही रहेगा, लेकिन यह X प्लस क्या हो जाएगा? 29. अब दोनों की उमर का प्राड़क्ट कितना हो जाएगा? 360 हो जाएगा. तो कितना मनाई है? अब देखिए प्राड़क्ट मतलब x plus 3 और कितना x plus 29 is equal to 30, 360 क्या कहतना है यह तो बंग यह 360 अब इसको multiply कर लिजिए इस equation को solve करते हैं यहाँ पे multiply कर लिजिएगा x plus 3 x plus 29 यह कितना बंग जाएगा यह बनेगा कितना देख लिजिए x square plus 3 x plus 29 x plus 39, 27, 36, 8 कितना बंग गया x square plus 32 x plus 87 यहाँ पूट कीजिए इसकी value x square plus 32 x plus 87 is equal to 360 इसको replace करेंगे x square plus 32 x plus 87 minus 360 क्या कर दिया जाए यह 360 में से 87 minus कर लिजिए यह आएगा 3 और यहाँ कितना आएगा 7 और यहाँ आएगा 2 क्या बंग गया x square plus 32 x minus 273 is equal to 0 यह इसका final answer आएगा इस तरीके से दोस्तों आपने क्या देख लिया कि तीन question आपके साल्व हो गए अब इसका last question साल्व करना है इसके लिए हम अलग से एक question का वीडियो बना दे रहे हैं अपने next lecture में इसी का solution समझते हैं इसलिए समझना पड़ेगा अलग से कि यह थोड़ा सा अलग है और इसके लिए आपको फार्मूला पहले जानना पड़ेगा ठीक है वीडियो जो बड़ा हो जाता है तो upload करने में दिक्कत कर सामना करना पड़ता है उतना data मेरे पास नहीं होता है तो इसलिए इस question को हम अपने next lecture में इसकस करते हैं दोस्तों यदि आपको ये तीन question का solution पसंद आया है तो आप इसको like किजिए, comment किजिए और ज़्यादा से ज़्यादा सेयर किजिए जिससे ये वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा लोग तक पहुँच पाए और लोग इसका लाब उठा पाएं तो हम अपने next lecture में इसी question के साथ उपस्तित होंगे और इसी concept की चर्चा करेंगे ठीक है दोस्तों तो टेन question पहले आप concept समझे लगाईए और भी तरीके से आप इस question को लगा सकते हैं कुछ की equation आप अलग अलग तरीके से भी बना सकते हैं तो हम अपने next video में चौथे second question के चौथे question के साथ मिलते हैं तब तक के लिए नमास्गा